तरी नरिंदर तो मर्दा किसान नो लेके एक वर फिर बड़ा बयान सामने आये उनना दा कहना है कि पंजाब दे किसान जेडी फसल बीज देने और होरा नू तक खवान देने पर आप नहीं खांदे और उनना ने किया है कि इस करके क्योंकि केमिकल्स दी वर्तो पंजाब जरूरी है बहुत लाजमी है कि खेती दे कम कीता जाए खेती नो बचाया जाए ठाला कि किसाना नो लेके वड़ा बयान है कि किसान जेडी फसल बीज देने ओ आप नहीं खांदे अपने कराच नहीं लिएं आप नहीं खाई जांदी पर बाकिया देकर रात तक जरूर पंज जोर दिता है खेती वाड़ी मंतरी नरंधर तोमर नेुगना दा वड़ा बयान सामने आए कि इंडरी खेती मंतरी नरंधर सिंग तोमर ने किया कि रसनाई खेती दा नुकसान अजेहा है कि पंजाब दा किसान अपनी बीजी फसल होरा नू ता वेच दा है पर ओ आप इस दी वर्तो नहीं कर दा है उन्हाने कहा कि कीट नाशका दी वर्तो ते रुचान नू बदलना पवेगा उन्हाने निवेकली खेती बारे एथे एक वर्क्शॉप दे विच संबोधन कर देया कहा कि सरकार खेती सेक्टर नू दरपेश्च नौतिया दे हल ली वचन बद है उन्हाने कहा कि खेती दे बदलाव तांग तरी किया नल खास करके खुद्रेती खेती नू चाहित कीता जा रहे है ते देश्च खेती नू बचौन दी लोड़ है क्योंकि वड़ी फीस्दिया बादी अपनी रोजी रोटी लेई खेती ते निरबर है खुद्रेती खेती अपनों देकारना दा हवाला दिन दिया उन्हाने किया कि रसनायना नाल खेती उन्ही सो पंजावियांच हरे इंकलाब दुरान शुरू कीती गई सी अते इस नाल देश वादू अनाच पैदा हो गया सी पर खेती देश तरीके दामाडा असन मिट्टी पानी ते आलमी तप्षते प्याश्री तोमर नी कहा है कि खेती ने अना नरंदर तोमर खेती मंतरी दा वड़ा ब्यान सामने आया है उन्हींने कहा है कि हर इंकलाब दा माडा असर पैया मिट्टी ते पानी ते आलमी तप्षते और इस दा उन्हीं दावा कीता है कि पंजाब दे किसान अपनी फसल बेच देने पर खुद ऑपने करा देवे चो ही अपनी बीजी फसल नहीं ले आंदे और आप नहीं खांदे पर होरा नूँ जरूर दती जान दिया तो कुद्रती खेती अपनों ले क्या है और खेती नूँ बचान लीवी क्या गया है खेती मंदरी नरंदर तोमर वलो एक वारे वी था नू सुना देंदे कि आखिर उन्हा वो आगे बढ़ाया है लेकि उसकी अपनी एक सीमा है और वो सीमा सबके सामने आ गई है जहां पर फर्टलाइजर का बहुत अधिक उप्योग हो रहा है वो लालच में कर जरूर रहे लेकिन वो महसूस कर रहे है कि वो गलती कर रहे है मैं पंजाब के मित्रों से कई वार बा खेती करते हुए पैसे तो कमाता है लेकिन प्रसन दिखाई नहीं देता पानी की दृष्टी से परिसान है फर्टलाइजर दिनों दिन मात्रा बढ़ती जा रहे है उससे परिसान है और कई भार तो ऐसी स्थिति है कि मैं उगाता हूं और फर्टलाइजर भरपूर डालता पेश्टी साइट का भरपूर उपयोग करता हूं और जो मैं अपने खेत में उत्पादन करता हूं वो दूसरों को बेचता हूं लेकिन स्वयम उसका उपयोग नहीं करता हूं यह सच्छाई भी अब सामने आने लगी है और इसलिए समय के साथ अपने को दुरुस्त करना प कि देश ने कदम बढ़ाई और मुझे कहते हुए परसनता है क्रसी मंत्राले की परंपरागत क्रसी योचना के अंतरगत कि आर्थिक साहिता भी दी जाती है और आज किसानों के परिश्रम के परिणाम सरूप कि 38 लाख हेक्टियर छेत्र में लगवक जय भी खिती हो रही है यह सच